Expressions and conditionals की इस एक्सरसाइज में हम लोग कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। हम लोग देखेंगे कि किस तरह से अरिथमेटिक ऑपरेटर्स काम करते हैं, किस तरह से स्विच के स्टेटमेंट्स काम करते हैं। इस प्रैक्टिस सेट में मैं आप लोगों को बताऊंगा, एक क्वेश्चन हमारा डेडिकेटेड है स्विच केस एक्सप्रेशंस को, और उसी के साथ साथ आप लोगों को बताऊंगा किस तरह से if else statements के प्रोग्राम्स को लिखा जाता है। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और सॉल्व कर लेते हैं कुछ एक्सप्रेशंस और कंडीशनल से related questions. Let's get started. So यार अब हम लोग आ गए हैं चैप्टर टू के प्रैक्टिस सेट में और हम चैप्टर टू का प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे, कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। और एक कमेंट आया था कि यार कंसोल डॉट टुल्लू काम नहीं कर रहा है अभी, मतलब यार मारो मुझे यार, मारो।
ओ भाई मारो मुझे, मारो मारो।
कंसोल डॉट लॉग काम करेगा यार, कंसोल डॉट टुल्लू मजाक था। एक दो कमेंट आए थे कि यार कंसोल डॉट टुल्लू काम नहीं कर रहा है यार, मतलब सच्ची में तुम लोग यार ये Playlist एक्सेस कर लो अभी के अभी यार, जिसने भी लिखी थी ये बात, ये वाली Playlist जिसने लिखी थी कि यार एक कंसोल डॉट टुल्लू काम नहीं कर रहा है, तो यार मतलब इसको एक्सेस कर लो Playlist को, ठीक है। अब हम क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं आगे। चैप्टर टू का पहला क्वेश्चन ये कहता है कि लॉजिकल ऑपरेटर का इस्तेमाल करके आपको पता लगाना है कि किसी भी इंसान की एज दस और बीस के बीच में लाई करती है कि नहीं करती है। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, तो मैं यहाँ पर जल्दी से लिख देता हूँ, चैप्टर टू प्रैक्टिस सेट लिखता हूँ और फिर प्रॉब्लम नंबर वन, ठीक है। प्रॉब्लम नंबर वन क्या कहती है कि आपको लॉजिकल ऑपरेटर्स यूज़ करके पता लगाना है कि किसी भी इंसान की एज दस और बीस के बीच में लाई करती है कि नहीं करती है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर सिंपली लिखूंगा let age is equal to prompt और यहाँ पर लिख दूंगा what is your age, ठीक है। और इसके बाद मैं यहाँ पर एक if statement लगाऊंगा और मैं कहूँगा if age is greater than ten and age is less than equal to twenty. अब देखो इस क्वेश्चन के दो वेरिएंट्स हो सकते हैं। अगर आप कहते हो कि lies between ten and twenty, तो टेन और ट्वेंटी इंक्लूडेड नहीं होंगे, ठीक है। तो मैं इस तरह से लिखूंगा, अगर is between ten and twenty including ten and twenty होगा तो इक्वल टू लगेगा, ठीक है। और अगर आपसे कोई ये क्वेश्चन पूछ लेता है और क्लियर नहीं है क्वेश्चन में, तो आप इक्वल टू भी लगा सकते हो, ग्रेटर देन इक्वल टू भी लगा सकते हो, ग्रेटर देन भी लगा सकते हो, लेस देन इक्वल टू भी लगा सकते हो, लेस देन भी लगा सकते हो। कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि दस और बीस के बीच में लाई कर रही है तो एज दस से बड़ी होगी, बीस से छोटी होगी, ठीक है। और आप यहाँ पर लिख दो कंसोल
लेकिन एक सेकंड।
डॉट लॉग और इसके बाद आप यहाँ पर लिख दो your age lies between ten and twenty, ठीक है। और else हम क्या करेंगे, else हम लोग लिखेंगे कुछ इस तरह से और हम लिख देंगे your age doesn't lies between ten and twenty, ठीक है। तो कुछ इस तरह से हम लोग जो है, अ, यहाँ पर इसको कर सकते हैं। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट मैं आप लोगों को देना चाहूँगा, और वो इंपॉर्टेंट नोट ये है कि बहुत सारे लोग ना प्रॉम्प्ट को चलाने की कोशिश कर रहे हैं वी एस कोड के अंदर, और होता क्या है कि जब आप अपने कंप्यूटर में नोड जे एस इंस्टॉल करते हो और वी एस कोड के थ्रू प्रॉम्प्ट को चलाते हो तो वो नहीं चलेगा, क्योंकि आपको प्रॉम्प्ट ब्राउज़र पे चलाना पड़ेगा। अगर आप लोग ब्राउज़र पे JavaScript लिखते हो, यानी कि आप अगर मान लो एच टी एम एल पेज बनाते हो, उसमें स्क्रिप्ट टैग के अंदर ये कोड लिखते हो, तब तो आप लोग कुछ इस तरह से, मैं अगर आपको यहीं पर दिखाऊं इंस्पेक्ट करके, तो अगर मैं ये वाली लाइन कॉपी पेस्ट करूँ, सिंपली ये वाली लाइन कॉपी पेस्ट करूँ, let age is equal to prompt what is your age, या फिर मान लो मैं ये वाला पूरा प्रोग्राम ही कॉपी पेस्ट कर दूँ कुछ इस तरह से, ठीक है। मान लो मैं इसको कॉपी पेस्ट कर दूँ, यहाँ पर एंटर मारूँ तो ये देखो मुझसे पूछा व्हाट इज़ योर एज, मान लो मैंने ट्वेल्व मारा और यहाँ पर देखो your age lies between ten and twenty, कुछ इस तरह से आ रहा है, ठीक है। तो अगर आप लोग चाहते हो कि आपका प्रॉम्प्ट काम करे तो या तो आप ब्राउजर में आ जाओ या Repl में आ जाओ, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग नोड जे एस के अंदर हो तो आपका प्रॉम्प्ट काम नहीं करेगा। तो अगर मैं यहाँ पर विंडोज़ पावरशेल खोलूँ और यहाँ पर नोड खोलूँ और यहाँ पर मान लो मैं लिखूँ प्रॉम्प्ट और हेलो, ठीक है, कुछ इस तरह से, और यहाँ पर let a is equal to भी लिख देता हूँ, तो यहाँ पर मुझे एरर देगा uncaught reference error, prompt is not defined, ठीक है। तो कुल मिला के या तो आप Repl में रहो या फिर आप इन ब्राउजर JavaScript लिखो, ठीक है। और एक बार आपको JavaScript आ जाएगी तो चीज़ें खुद समझ में आने लग जाएंगी आपको, आपको मुझसे भी पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग को ध्यान में रखना है। एक कमेंट में भी देख रहा था किसी ने लिखा है ऑब्जेक्ट नहीं पढ़ाया आपने हैरी भाई, तो यार पता नहीं तुम लोग किस ग्रह में रह रहे हो, अगर ये बात लिख रहे हो तो आप लोग Playlist एक्सेस कर लो, मैंने इस वाली वीडियो में ऑब्जेक्ट्स पढ़ा रखा है ऑलरेडी, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ मैं आगे बढ़ूंगा अब, और अगला क्वेश्चन कहता है demonstrate the use of switch case statements in JavaScript, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, ठीक है। प्रॉब्लम नंबर टू कहती है स्विच के स्टेटमेंट्स को आप लोग एक्सप्लोर करो खुद से, ठीक है। तो स्विच के स्टेटमेंट्स को जानने के लिए, समझने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि स्विच के स्टेटमेंट्स को हम लोग बना लेंगे, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इसको एक मल्टी लाइन कमेंट में डाल दूंगा कुछ इस तरह से, क्वेश्चन नंबर वन को, ठीक है। और मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, क्वेश्चन नंबर वन से ही एज को इस तरह से लूँगा और यहाँ पर मैं, अरे यार ये क्या हो रहा है, स्विच लिखना चाहता हूँ मैं, और मैं यहाँ पर लिखूँगा स्विच एज और इसके बाद मैं लिखूँगा केस ट्वेल्व और यहाँ पर मैं लिखूँगा console dot log your age is twelve, ठीक है। बड़ी बड़ी अजीब सी बात मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, बट जस्ट आप लोग को डेमोन्स्ट्रेट करना है, ठीक है। तो जितना सिंपल एग्जाम्पल ले उतना बढ़िया है। ऑल्ट दबा के मल्टीपल कर्सर्स लेकर आऊँगा, ठीक है। और यार Repl में रहने का फ़ायदा यही है कि एक तो यार आपका कोड अमर हो जाता है, ठीक है। जो भी कोड आप लिख रहे हो वो अमर हो जाता है। ये बात बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखो वी एस कोड में कितनी बार आपने अपने कंप्यूटर में फोल्डर बनाया और कितनी बार फिर आपका कंप्यूटर फॉर्मेट हो गया वो खो गया है, ये बात आपको भी पता होगी, ठीक है। और इसके बाद डिफ़ॉल्ट में मैं लिख दूंगा Your age is not special, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या होगा, मैं इसको रन कर रहा हूँ, what is your age 12, ठीक है, your age lies between 10 and 20, ये पुराना प्रोग्राम चल रहा था। अब मैं दोबारा से इस फ्रेश प्रोग्राम को चला रहा हूँ, ये कह रहा है what is your age, मैंने 12 लिखा है, your age is not special. अब यहाँ पर your age is not special क्यों लिख कर आ रहा है, ये मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ। देखो जब मैं यहाँ पर your age is not special इसलिए लिख कर आ रहा है यहाँ पर क्योंकि अब बात ये हुई है कि हालांकि ये जो हमारा प्रोग्राम है वो चलेगा, लेकिन उसके बाद भी मैं यहाँ पर इसको इंटीजर में कन्वर्ट कर लूँगा, ठीक है, इंटीजर डॉट पार्सेंट और एज, ठीक है। तो ये मेरे लिए सेफ रहेगा, मैं अगर इसको एज इंटीजर में कन्वर्ट कर लूँ चलाने से पहले तो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, इसको इंटीजर में कन्वर्ट कर लिया। अब मैं यहाँ पर मान लो 23 लिखूंगा, डजेंट लाई आ रहा है। चल तो पहले भी रहा था प्रोग्राम हमारा, but it's always safe to convert it to integer, ठीक है। आप लोग के दिमाग में कन्फ्यूजन नहीं रहना चाहिए कि यार आपने ऐसा क्यों कर दिया आ, कि इसको कन्वर्ट नहीं किया इंटीजर में, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पर ले आता हूँ मल्टी लाइन कमेंट को अपने, और अब प्रॉब्लम नंबर 2 पे फोकस करते हैं। तो देखो यार यहाँ पर क्या था कि age is equal to prompt what is your age मैंने यहाँ पर लिखा, ठीक है। इसके बाद क्योंकि मेरी जो एज मैं एंटर करूंगा वो एक स्ट्रिंग होगी, मुझे कुछ इस तरह से लिखना पड़ेगा, ठीक है। और आप लोग देखो अभी मैं इस प्रोग्राम को रन करूंगा और इसके बाद मान लो मैं 45 लिखूंगा तो ये कह रहा है your age is not special. लेकिन अगर मैं यहाँ पर 12 लिखूंगा तो आप देखना कि इसके नीचे के सारे केसेस एग्जीक्यूट हो रहे हैं, 12 वाला भी एग्जीक्यूट हो रहा है, 13 वाला भी हो रहा है, 14, 15। तो ये क्या दिक्कत है? तो देखो स्विच के स्टेटमेंट्स करते क्या है कि जैसे कोई एक केस मैच होता है उसके नीचे के सारे केसेस अलॉन्ग विद डिफ़ॉल्ट वो क्या करता है, एग्जीक्यूट कर देता है। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि वो एग्जीक्यूट ना हो तो आपको सिंपली यहाँ पर ब्रेक लिखना होगा। अगर आपने यहाँ पर ब्रेक लिखा तो इसका मतलब ये होगा कि अगर 12 मैच हो रहा है, ये वाला केस मैच हो रहा है, तो ये कोड चलाओ और फिर इस स्विच के स्टेटमेंट से एकदम बाहर आ जाओ, ठीक है। तो मैं इसको रन करके अगर आप लोग को दिखाऊँ और मैं यहाँ पर 12 लिखूँ, एंटर मारूँ, तो सिर्फ your age is 12 लिख कर आएगा। इसका मतलब समझे दया, इसका मतलब ये है कि अगर आपने ब्रेक लिखा है किसी भी केस के लिए तो उसके नीचे के केसेस एग्जीक्यूट नहीं होंगे, अलॉन्ग विद डिफ़ॉल्ट एग्जीक्यूट नहीं होंगे। अगर मैं यही काम 13 के लिए करूँ कुछ इस तरह से, तो आप लोग देखो कि 13 के नीचे के सारे केसेस एग्जीक्यूट हो रहे हैं, ठीक है। ये चीज़ आप देख रहे हो। तो क्या मुझे सबके बाद ब्रेक लिखना पड़ेगा? सारे केसेस के बाद एब्सोल्युटली लिखना पड़ेगा यार, क्योंकि अगर मैं नहीं लिखूंगा तो उसके नीचे के सारे केसेस एग्जीक्यूट होंगे। अभी मैं इस प्रोग्राम को रन करूंगा, मान लो मैं 15 लिख के एंटर मारता हूँ, your age is 15 आ रहा है, 14 लिख के एंटर मारता हूँ, your age is 14 आ रहा है। I hope कि यार आप लोग समझ गए यार प्रॉब्लम नंबर 2 किस तरह से काम कर रही है। और यार मज़ा आ रहा है कि नहीं, ये कमेंट मार दो यार, कमेंट मारते रहा करो यार, दिल से अच्छा लगता है कमेंट्स पढ़ के। जब आपके कमेंट में पढ़ता हूँ ना कि यार मज़ा आ रहा है, दिल से अच्छा लगता है यार, मार देना कमेंट। तीसरा क्वेश्चन कहता है एक JavaScript प्रोग्राम लिखो ये पता लगाने के लिए कि number divisible by two and three है कि नहीं। अब देखो 2 से भी डिविजिबल होना चाहिए नंबर, 3 से भी डिविजिबल होना चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक बड़ा सा सिंपल सा यहाँ पर कोड कॉपी पेस्ट करूँगा और एक कॉपी पेस्टर होने के नाते As a certified professional copy paster मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ और मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ नंबर इज इक्वल टू, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ नम इज इक्वल टू और यहाँ पर नम इज इक्वल टू लिखता हूँ और मैं यहाँ पर सिंपल से लिखूंगा कि यार टू से डिविजिबल होना चाहिए, यानी कि अगर टू से उसको डिवाइड दिया जाए, टू से भाग दिया जाए, रिमाइंडर ज़ीरो आना चाहिए। If num percent two equal to equal to zero and num percent three equal to equal to zero, तब क्या करो, कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पर लिख दो your number is divisible by two and three, ठीक है। वरना क्या करो, वरना कह दो your number is not divisible by three and two, ठीक है। तो यहाँ पर इज नॉट लिख दूंगा, ठीक है। मेरे कॉलेज में एक सर थे, वो ऐसे करते थे, गाना गाना गा के पढ़ाते थे, ठीक है। अब यहाँ पर देखो कह रहा है age is not defined, oh my god what the duck. इसको मैं रन करूँगा और यहाँ पर ट्वेल्व लिखूंगा और आप देखो your number is divisible by two and three. लेकिन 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 अगर मैं यहाँ पर तेईस लिख दूँ your number is not divisible by two and three, ठीक है। तो दोनों से डिविजिबल होना चाहिए। मैंने कह दिया भाई टू से डिवाइड करूँ तब भी रिमाइंडर जीरो आए, थ्री से डिवाइड करूँ तब भी रिमाइंडर जीरो आए। और यार आप लोग समझ गए प्रॉब्लम, यार आप लोग समझ गए, बहुत समझदार हो, ठीक है, बहुत तेज़ हो रहे हो। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे कि अगला क्वेश्चन देखेंगे, write a JavaScript program to find whether number is divisible by either two और थ्री। इसमें क्या होगा, बिल्कुल exactly the same question as three, बस एंड की जगह और लग जाएगा कि या तो टू से डिविजिबल हो या थ्री से डिविजिबल हो, दोनों में से किसी भी एक से डिविजिबल होगा तो ट्रू रिटर्न कर देना, कह देना कि भाई आइदर बाय टू और बाय थ्री है। अगर एग्जैक्टली बताना चाहते हो कि टू से डिविजिबल है या थ्री से डिविजिबल है तो एक अलग इफ बना लेना, उसमें डाल देना कंडीशन कि टू से डिविजिबल है तो ऐसे और थ्री से डिविजिबल है तो प्रिंट कर देना, मतलब कुछ इस तरह से लिख देना कि if num percent two equals to zero your number is divisible by two. एक दूसरा इफ बनाना और लिख देना num percent three is equal to equal to zero तो number is divisible by three, ठीक है। अलग अलग भी करके लिख सकते हो, ठीक है। स्काई इज द लिमिट, ठीक है, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की। अगला क्वेश्चन कहता है कि प्रिंट यू कैन ड्राइव और you can not drive based on the age being greater than eighteen using ternary operator. तो यहाँ पर टर्नरी ऑपरेटर का यूज केस है, एक लाइन लिखूंगा बस यहाँ पर। प्रॉब्लम नंबर कौन सी है ये, प्रॉब्लम नंबर सिक्स को लिख दिया मैंने, फोर के बाद फाइव आता है यार। देखो कोई मुझे काउंटिंग सिखाओ, कोई मुझे काउंटिंग की क्लासेस दो कमेंट्स में। गलती हो गई यार, गलती रोबोट से ही होती है, ठीक है, इंसानों से नहीं होती। अब यहाँ पर मैं, सॉरी इंसानों से होती है, रोबोट से नहीं होती।
मैं यहाँ पर क्या करूँगा, टर्नरी ऑपरेटर यूज़ करके सिंपल सा लिखूँगा ए, और यहाँ पर मैं लिखूँगा let A is equal to, अब देखना मैं टर्नरी ऑपरेटर का शातिर इस्तेमाल कैसे करूँगा कि अगर एज ग्रेटर देन 18 है, एज ग्रेटर देन 18 है अगर, तो यू कैन ड्राइव, ठीक है, वरना क्या होगा, वरना मैं लिख दूंगा यू कैन नॉट ड्राइव, ठीक है, और यहाँ पर मैं लिख दूंगा let age is equal to 12, ठीक है। अब यहाँ पर क्या प्रिंट होगा, यू कैन नॉट ड्राइव प्रिंट होगा ऑब्वियसली, लेकिन अगर मैंने यहाँ पर एज 19 कर दिया और इसको रन किया तो यू कैन ड्राइव प्रिंट होगा। तो टर्नरी ऑपरेटर का यूज़ कर दिया मैंने। ये कंडीशन होती है, कंडीशन इफ़ ट्रू तो ये चीज़ चल जाती है और कंडीशन इफ़ फॉल्स तो ये चीज़ चल जाती है। तो इस केस में क्या होगा, ए की वैल्यू ये हो जाएगी अगर ये कंडीशन ट्रू है, और अगर ये कंडीशन ट्रू नहीं है, कौन सी कंडीशन, ये कंडीशन अगर ट्रू नहीं है तब क्या हो जाएगी, ए की वैल्यू ये हो जाएगी। और इस केस में क्या होगा कि क्योंकि एज 19 है तो ए की वैल्यू ये हो जाएगी, क्योंकि ये कंडीशन ट्रू है, age is greater than 18 है, ठीक है। तो इस तरह से मैं कर सकता हूँ, ठीक है। सो आई होप कि यार प्रैक्टिस सेट आप लोगों को समझ में आ गया। बहुत सारे लोग बड़े आधुनिक आधुनिक से सवाल पूछ रहे हैं कि मैंने ये नहीं पढ़ा है वो नहीं पढ़ाया, तो उन सभी के लिए प्लेलिस्ट एक्सेस कर लो यार, सभी के लिए। और अगर आप ऐसे आधुनिक सवाल नहीं भी पूछ रहे हो तब भी एक्सेस कर लो, या क्लिक करके बुकमार्क करो प्लेलिस्ट को, या क्लिक करके सेव कर लो।
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you.